नमस्कार दोस्तों, मैं आशीष और आप देख रहे हैं The Pamphlet. आज हम बात करने जा रहे हैं न्यूयॉर्क टाइम्स की, अमेरिका का प्रतिष्ठित नामी समाचार पत्र है और वहाँ पे क्या चल रहा है क्या नहीं। सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी का आइकन दबा लीजिए। अगर आपको लग रहा है कि कोरोना महामारी के बाद से वर्क फ्रॉम होम का खून सिर्फ आपके ही मुंह पर लगा हुआ है तो आप बिल्कुल गलत हैं। ऐसा ही कुछ अमेरिका में भी हो रहा है और एक नामी समाचार पत्र के दफ्तर में हो रहा है, लेकिन उनकी समस्याएं इससे भी थोड़ा दो कदम आगे हैं। अमेरिका में सब कुछ ठीक नहीं है। जब से एलोन मस्क ने ट्विटर को खरीदा है तभी से अमेरिका में भयानक उठापटक का दौर जारी है। कहीं ट्विटर फाइल सामने आ रही हैं तो कहीं बाइडेन सरकार बास्केटबॉल खिलाड़ी के बदले रूस से एक खतरनाक हथियार सौदागर का सौदा कर रही है। अब इतने बड़े-बड़े मुद्दे तो वहाँ की मीडिया को प्रसारित अवश्य करने चाहिए, लेकिन अफसोस कि ऐसा हो नहीं रहा है क्योंकि मीडिया वहाँ पर धरने पर बैठी हुई है। आप चाहें तो कह सकते हैं कि बड़े-बड़े देशों में सेनोरिता छोटी-छोटी बातें होती रहती हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, ये सामान्य सी बात नहीं है। चाहे बात एनडीटीवी की हो या फिर न्यूयॉर्क टाइम्स की, वोक्स के दिन अच्छे नहीं चल रहे हैं। वोक्स वैश्विक रूप से खराब दौर में जी रहे हैं। सारी दुनिया के सरदर्दी को अपना निजी सरदर्द मानने वाले न्यूयॉर्क टाइम्स में बगावत हो चुकी है, और वो भी पैसे को लेकर के, अच्छे वर्क प्लेस को लेकर के, और तो और वर्क फ्रॉम होम की फ्रीडम को लेकर के भी। कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि न्यूयॉर्क टाइम्स के स्टाफ के हड़ताल पर जाने से फेक न्यूज़ के बाजार में 99% तक की गिरावट दर्ज हुई है। भले ही ऐसा है नहीं, ये सिर्फ कुछ हास्य की बातें हैं जो सोशल मीडिया पे शेयर की जा रही हैं। फॉक्स न्यूज़ न्यूयॉर्क टाइम्स के स्टाफ से बातचीत कर रहा है, वहाँ पे ग्राउंड रिपोर्ट के लिए मौजूद है। अमेरिका के नामी अखबार न्यूयॉर्क टाइम्स को 1970 के दशक के बाद पहली बार अब अपने काम में आ रही बाधाओं का सामना करना पड़ रहा है। द न्यूयॉर्क टाइम्स में 24 घंटे की ऐतिहासिक हड़ताल चल रही है। ऐसी हड़ताल जिसमें 1100 से अधिक स्टाफ शामिल है। मैनेजमेंट और स्टाफ का प्रतिनिधित्व करने वाली यूनियन द्वारा एक नए कॉन्ट्रैक्ट को लेकर के कुछ सहमति नहीं बन पाई है। इसके बाद से यूनियन ने इस हड़ताल करने का फैसला लिया। गिल्ड ने संदेश जारी कर साफ-साफ लिखा है कि अखबार ने उनकी मेहनत से मोटा पैसा कमाया तो फिर वो स्टाफ के साथ उसे क्यों नहीं बांटना चाहता है। गिल्ड ने यहाँ तक लिखा है कि अगर आप बृहस्पतिवार और शुक्रवार को हमारे नाम से स्टोरी देखते हैं तो हैरान होने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो काम नहीं कर रहे हैं, लेकिन न्यूयॉर्क टाइम्स उनसे एडवांस में ये सारी स्टोरी लिखवा के रखता है। न्यूयॉर्क टाइम्स के स्टाफ की जो ये हड़ताल चल रही है ये इस वजह से भी खास है क्योंकि 40 साल से अधिक सालों में देश के प्रमुख समाचार पत्र में पत्रकारों के नेतृत्व वाला यह सबसे बड़ा श्रमिक प्रदर्शन है। न्यूयॉर्क टाइम्स गिल्ड की 24 घंटे की हड़ताल के पीछे जो वजह है उसमें कॉन्ट्रैक्ट की प्रक्रिया की धीमी रफ्तार, इस वजह से राइटर, संपादक, सिक्योरिटी गार्ड्स और अन्य स्टाफ की नाराजगी, यही सब कुछ वजह हैं कि 1100 से अधिक स्टाफ सड़कों पर है। यह भी बताया जा रहा है कि स्टाफ, न्यूयॉर्क टाइम्स का स्टाफ वेतन में पर्याप्त वृद्धि और कुछ अन्य लाभ के साथ-साथ कुछ काम करने में नरमी, लचीलापन जैसे वर्क फ्रॉम होम करने की आज़ादी, ये सब मांगे कर रहे हैं और इसी को लेकर के ये सब मैनहट्टन में सड़कों पर है।
The New York Times is making record profits, and the people who make the news need to share in that.
News guild of New York का कहना है कि पिछला कॉन्ट्रैक्ट मार्च 2021 में समाप्त हो गया था, जिसके बाद से हो रही बार्गेनिंग से वो तंग आ चुके हैं। अब इस सप्ताह गिल्ड लीडर्स ने कहा कि कंपनी यानी न्यूयॉर्क टाइम्स की घटती गुडविल, श्रमिकों के साथ वाजिब कॉन्ट्रैक्ट न करना कुछ ऐसे कारण हैं जिन्होंने उन्हें प्रदर्शन और इस हड़ताल के लिए प्रेरित किया है। गिल्ड के सदस्य माइकल पॉवेल, जो न्यूयॉर्क टाइम्स के राष्ट्रीय डेस्क के लिए फ्री स्पीच मामलों को कवर करते हैं, उनका तो यहाँ तक कहना है कि बढ़ती हुई महंगाई में न्यूयॉर्क टाइम्स ने उनकी सैलरी को घटाया है। न्यूयॉर्क टाइम्स की ही एक पुलित्जर पुरस्कार विजेता खोजी पत्रकार निकोल हना जोन्स का कहना है कि वो क्रोधित नहीं है, लेकिन निराश जरूर हैं। ऐसे ही अन्य स्टाफ का कहना है कि न्यूयॉर्क टाइम्स जैसी जगह पर काम करने के लिए आर्थिक रूप से संघर्ष नहीं होना चाहिए। कंपनी जब अच्छा कमाती है तो वो उसे स्टाफ के साथ भी अवश्य शेयर करे, तो फिर ये ऐसा क्यों नहीं कर रहे हैं?
We have been working through the entire pandemic without any salary increases at a time of record inflation.
टाइम्स में पत्रकारों और अन्य कर्मचारियों का प्रतिनिधित्व करने वाली संस्था the news guild of New York ने अपने पाठकों को एक पत्र लिखा है। इस पत्र में उन्होंने लिखा है कि हम समाचार पत्र की सफलता के लिए प्रतिबद्ध हैं, लेकिन इस बार दशकों बाद हम पहली बार इस मिशन को एक नए तरह से आगे रख रहे हैं। मंगलवार देर रात 12 घंटे से अधिक समय तक चली दोनों पक्षों के बीच बातचीत बुधवार रात तक जारी रही, लेकिन ये बेनतीजा रही और उसके बाद से एम्प्लॉयज हड़ताल पर चले गए। कंपनी का कहना है कि वो इस फैसले से निराश है, लेकिन वो अपने पाठकों को बिना किसी व्यवधान के सेवा देना जारी रखेंगे। द टाइम्स के एक अधिकारी ने सीएनएन से बातचीत में स्वीकार किया कि लाखों पाठकों पर निर्भर इस अखबार में हड़ताल निश्चित रूप से उनके लिए मुश्किलें खड़ी कर सकती हैं। हालांकि मैनेजमेंट का कहना है कि वो कुछ समय के लिए काम को आउटसोर्स कर सकते हैं और उन लोगों की मदद ले सकते हैं जो अंतर्राष्ट्रीय कर्मचारी इस संघ का हिस्सा नहीं है। न्यूज़ गिल्ड ऑफ न्यूयॉर्क के अध्यक्ष सुजैन डिकरवा का कहना है कि मैनेजमेंट चाहता है कि वो बंद कमरों में बातचीत करें, लेकिन उनका कहना है कि यूनियन इस लोकतंत्र संघ शक्ति के लिए महत्वपूर्ण है, इसलिए वो बंद कमरे में बातचीत नहीं करेंगे। बताया जा रहा है कि ये हड़ताल ऐसे समय पर सामने आई है जब अमेरिका की मीडिया उद्योग में छंटनी और कटौतियां चल रही हैं। हाल ही के सप्ताहों में सीएनएन ने सैकड़ों कर्मचारियों को निकाला, समाचार पत्र गैनेट ने 200 नौकरियों में कटौती की। इसी कड़ी में पिट्सबर्ग पोस्ट और फोर्ट वर्थ स्टार जैसे कुछ मीडिया संस्थान भी हैं जिनके स्टाफ बेहतर सैलरी की मांग के लिए हड़ताल और प्रदर्शन कर रहे हैं। सवाल ये है कि किसी भी भारतीय मीडिया संस्थान में जो मुख्य धारा की मीडिया है वो न्यूयॉर्क पोस्ट में चल रही इस हड़ताल, इस प्रदर्शन की बात क्यों नहीं कर रही है, जबकि यही न्यूयॉर्क पोस्ट भारत की हर दूसरी घटना पर उसको एक एजेंडा के रूप में पूरे विश्व के सामने रख रहा होता है। अब जब 1100 कर्मचारी अपने बेहतर वर्क प्लेस के लिए, अपने अधिकारों के लिए, अपनी बेहतर सैलरी के लिए मांग कर रही है, तो ये खबर आप किसी भी, खासकर हिंदी मीडिया में तो नहीं देख रहे होंगे। भारत जोड़ो यात्रा से लेकर के बिल्किस बानो प्रकरण पर या फिर कोई भी ऐसा विचार हो जिस पर, या अरविंद केजरीवाल के स्कूल मॉडल को फ्रंट पेज पे छापने का ही हो, ऐसे चीज़ों में प्रमुखता से पार्टिसिपेट करने वाला न्यूयॉर्क टाइम्स आज खुद उसी के कर्मचारी सड़कों पर हैं, लेकिन भारतीय मुख्यधारा की भारतीय मीडिया इस पर बात नहीं कर रही है।
इसी पर बात करने के लिए, ऐसे ही मुद्दों पर बात करने के लिए The Pamphlet है। आप हमको देखते रहिए, हमें शेयर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलना है। देखते रहिए The Pamphlet. धन्यवाद।